Hello everyone, how are you all. उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज हम लोग pronoun के errors को डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने एक वीडियो में वन से लेकर ट्वेंटी फाइव तक के errors को डिस्कस कर लिया था और आज हम लोग ट्वेंटी सिक्स से लेकर फिफ्टी तक के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स फ्रेंड्स चाहे हमसे pronoun हम लोगों ने कितना भी पढ़ लिया हो, लेकिन जब तक उसके errors हम लोग नहीं करते हैं हमारा वो कंसेप्ट क्लियर नहीं होता है। और वैसे भी आजकल के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में errors के रूप में ही हमारे पार्ट्स ऑफ स्पीच और प्रीपोजिशनल कंजक्शन बहुत तरह के errors आते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स बिना देरी किए करते हैं start. Question number twenty six. She is such a brilliant student that I expected no error. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स में हमारे फ्रेंड्स that, ठीक है, हमारे सी पार्ट में हो जाती है एरर। यहाँ पर हमें फ्रेंड्स that की बजाय क्या यूज़ करना पड़ेगा, एज का यूज़ करना होगा फ्रेंड्स, क्योंकि सच, ठीक है, सच के बाद हम लोग रिलेटिव pronoun एज का हम लोग यूज़ करते हैं फ्रेंड्स। तो हमारे सी पार्ट में हो जाती है error. Question number twenty seven, such a such a sacrificing man as has come wins our sympathy and admiration, no error. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में हमारे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में हमारे ई पार्ट हो जाता है करेक्ट, यानी कि इसमें कोई भी एरर नहीं है। सच के बाद रिलेटिव pronoun एज का यूज़ हुआ है, ठीक है, सच के बाद रिलेटिव pronoun एज का यूज़ हुआ है। सो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देख लेते हैं। Any of the two pictures which depict the real pictures of the present politicians is worth seeing. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट में हमारे फ्रेंड्स हमारे ए पार्ट में ही हो जाती है एरर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट में फ्रेंड्स हमें एनी के बदले क्या यूज़ करना पड़ेगा, आइदर का यहाँ पर यूज़ करना होगा फ्रेंड्स, आइदर का यहाँ पर यूज़ करना होगा, ठीक है। तो एनी एनी या एनी वन का यूज़ फ्रेंड्स हमेशा क्या होता है, दो या दो से अधिक के लिए यूज़ होता है, लेकिन आइदर का जो प्रयोग होता है वो हमेशा दो के लिए होता है फ्रेंड्स। सो हमारा ट्वेंटी एट में ए पार्ट में हो जाती है error friends. Question number twenty nine हम देख लेते हैं। Every of the five children standing in the corner of the room is dexterous in paintings, no error. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में हमारे फ्रेंड्स हमारे ए पार्ट में हो जाती है एरर। यहाँ पर हमें फ्रेंड्स एवरी के साथ में क्या यूज़ करना पड़ेगा, एवरी वन, ठीक है, एवरी वन का हमें यहाँ पर यूज़ करना होगा फ्रेंड्स, क्योंकि क्या है कि नाउन जो एवरी है ये क्या है, एक्चुअली ये एडजेक्टिव होता है फ्रेंड्स, लेकिन हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, pronoun का यूज़ करना होगा फ्रेंड्स, ठीक है। एवरी के बाद हमेशा नाउन आता है फ्रेंड्स, ठीक है।
pronoun या नाउन का भी हम लोग यूज़ करते हैं। तो हम लोग हमेशा जब भी यूज़ करते हैं क्या करते हैं, एवरीबडी, एवरी बुक, ठीक है, एवरी बॉय, इस तरह से हम लोग यूज़ करते हैं। एवरी के बाद कभी भी ऑफ नहीं आता है डियर फ्रेंड्स। तो क्वेश्चन नंबर 29 में हमारे ए पार्ट में हो जाती है एरर। नेक्स्ट देख लेते हैं question number 30। He asked for permission to go out but his father did not give. तो क्वेश्चन नंबर 30 में हमारे फ्रेंड्स, हमारे क्वेश्चन नंबर 30 में डी पार्ट में हो जाती है एरर। यहाँ पर हमें फ्रेंड्स गिव के बदले कि सॉरी गिव के बाद हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, इट का यहाँ पर यूज़ करना होगा फ्रेंड्स, गिव के बाद फ्रेंड्स, क्योंकि गिव क्या है हमारी एक ट्रांजिटिव वर्ब है, तो इसके ये क्या लेती है ट्रांजिटिव वर्ब, एक ऑब्जेक्ट लेती है, ठीक है, तो इसीलिए हम लोगों को यहाँ पर इट का यूज़ करना होगा फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं question number 31। You and myself will enjoy the party to be arranged in honour of the new chief justice, no error. तो क्वेश्चन नंबर 31 में हमारे ए पार्ट में हो जाती है एरर। यहाँ पर हमें my self की बजाय क्या यूज़ करना पड़ेगा, आई का यहाँ पर यूज़ करना होगा फ्रेंड्स, ठीक है, आई का यहाँ पर यूज़ करना होगा। कभी भी कोई relate reflexive pronoun friends subject नहीं होता है, सो हमें यहाँ पर आई का यहाँ पर यूज़ करना होगा। My self क्या है, एक, अ, रिफ्लेक्सिव pronoun है। नेक्स्ट देख लेते हैं question number 32। They who are in this room should not move from the place where they are standing, said the leader of the criminals. Question number 32। Question number 32 में हमारे ए पार्ट में हो जाती है एरर। दे के बजाय हमें क्या यूज़ करना पड़ेगा, दोज का यहाँ पर यूज़ करना होगा फ्रेंड्स, ठीक है, दोज का यहाँ पर यूज़ करना होगा। दे या दैम जो है वो रिलेटिव pronoun का एंटीसीडेंट नहीं बनाए जा सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है, दे और दैम, इसके बदले हमें दोज का यहाँ पर यूज़ करना होगा। दे और दैम रिलेटिव pronoun के एंटीसीडेंट्स नहीं बनाए जा सकते, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ये क्या है, एंटीसीडेंट का काम करता है ना हु से पहले, सो दोज यहाँ पर करना होगा फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर एट्टी सॉरी 32 में हमारे ए पार्ट में हो गई है error. Question number 33, they also help the poor who really sympathize with them in the moment of distress, no error. तो क्वेश्चन नंबर 33, हम्म, 33 में हमारे कोई भी एरर नहीं है, ये हमारा हो जाता है no error. Question number 34, he sent all the furniture to Patna that he had bought in Chennai. तो क्वेश्चन नंबर 34 में हमारे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 34 में हमारे A part sorry B part में हो जाती है एरर। यहाँ पर हमें इसमें हमें फ्रेंड्स इसमें फ्रेंड्स हमारा जो एंटीसीडेंट्स है दैट का जो एंटीसीडेंट है क्या है, फर्नीचर, ठीक है, तो वो हमारा इसके नज़दीक आना चाहिए फ्रेंड्स, तो इसीलिए हमारे बी पार्ट में एरर है। एक्चुअली इसका जो करेक्ट जो हमारा सेंटेंस होगा वो क्या होगा, he sent to Patna all the furnitures all the furniture that he had bought in Chennai. तो हमारा यहाँ पर फ्रेंड्स इसमें हमारा करेक्शन हो जाएगा, बी पार्ट में हो जाती है हमारी error. Question number thirty five, he says it's your, sorry, you says it's your problems but I say it's my also. तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में हमारे डी पार्ट में हो जाती है एरर। यहाँ पर हमें फ्रेंड्स माई के बदले क्या यूज़ करना पड़ेगा, माइन का यहाँ पर यूज़ करना होगा फ्रेंड्स, ठीक है, जिसका अर्थ होगा my problem, ठीक है, जिसका मीन्स क्या होगा, my problem. Question number thirty six हम देख लेते हैं। The hotels of Patna are more luxurious than Muzaffarpur. तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में हमारे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में हमारे फ्रेंड्स मुजफ्फरपुर के बजाय हम लोगों को क्या रखना पड़ेगा यहाँ पर, those of का यहाँ पर यूज़ करना होगा फ्रेंड्स, ठीक है, those of का यहाँ पर यूज़ करना होगा। The hotels of Patna and the hotels of Muzaffarpur के यहाँ पर बीच में यहाँ पर कंपैरिजन, ना कि मुजफ्फरनगर, मुजफ्फरपुर या फिर होटल्स के बीच में, ठीक है, तो those of का मीन्स हो जाएगा मुजफ्फरपुर के होटल्स। तो नेक्स्ट देख लेते हैं question number thirty seven, the articles published in this magazine are better than that magazine. तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में हमारे डी पार्ट में हो जाती है एरर। यहाँ पर हमें that magazine की बजाय क्या रखना पड़ेगा, those published in that magazine, ठीक है, के पहले, सॉरी the mag that magazine के पहले हम लोगों को क्या रखना पड़ेगा, those published in that magazine का यूज़ करना होगा फ्रेंड्स, ठीक है, क्योंकि कंपैरिजन क्या है कि तुलना किस किस के बीच हो रही है फ्रेंड्स, उस पत्रिका में प्रकाशित आर्टिकल्स से हो रही है, ठीक है। तो नेक्स्ट देख लेते हैं, उसको हमारे डी पार्ट में हो जाती है इसमें error. Question number thirty eight, He is one of those who would much rather sacrifice his life than turn disloyal to the country. No error. तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट में हमारे फ्रेंड्स हमारे सी पार्ट में हो जाती है एरर। यहाँ पर हमें फ्रेंड्स his के बदले हमें देयर का यहाँ पर यूज़ करना होगा फ्रेंड्स, ठीक है, हिज के बदले हमें देयर का यहाँ पर यूज़ करना होगा, क्योंकि रिलेटिव pronoun who का एंटीसीडेंट those है जो कि थर्ड पर्सन प्लूरल नंबर में है फ्रेंड्स, ठीक है।
थर्ड पर्सन प्लूरल नंबर में है। क्वेश्चन नंबर तो हमारे डी पार्ट में हो जाती है error friends. Question number thirty nine, the principal ordered the peon to let the boys and I go in. तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में हमारे फ्रेंड्स डी पार्ट में हो जाती है एरर। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में हमें आई के बदले हमें यहाँ पर फ्रेंड्स मी का यहाँ पर यूज़ करना होगा फ्रेंड्स, ठीक है। लेट के बाद जो pronouns हमेशा ऑब्जेक्टिव केस में आते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो नेक्स्ट देख लेते हैं question number forty. He claims to have read Shakespeare's all great tragedies. Who is the greatest playwright of English? No error. Question number thirty में हमारे बी पार्ट में हो जाती है error. All the great tragedies of Shakespeare's का यूज़ फ्रेंड्स, ताकि जो है हमारा जो हु है इसका एंटीसीडेंट जो शेक्सपियर है उसके आसपास आ सके, तो हमें क्या यूज़ करना पड़ेगा पड़ेगा फ्रेंड्स यहाँ पर all the great tragedies of Shakespeare का यहाँ पर यूज़ होगा फ्रेंड्स। तो हमारे बी पार्ट में हो जाती है error. Question number forty one, he was more garrulous than either of her three sisters. तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन में हमारे फ्रेंड्स हमारे सी पार्ट में हो जाती है एरर। यहाँ पर हमें एरर के वजह हमें एनी का यहाँ पर यूज़ करना होगा फ्रेंड्स, आइदर के वजह एनी का यहाँ पर यूज़ करना होगा, क्योंकि दो की दो के लिए दो के लिए क्या करते हैं, आइदर का यूज़ करते हैं, और एनी या एनी वन का यूज़ हम दो से अधिक के लिए यूज़ करते हैं फ्रेंड्स। तो question number forty two, the candidate being a graduate he is eligible for the post of probationary officer, probationary officer. तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू में हमारे सी पार्ट में हो जाती है एरर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू में हमें फ्रेंड्स ही का प्रयोग जो है वहाँ पर सुपरफ्लुअस है, ठीक है। वाक्य का सब्जेक्ट क्या है, the candidate है, सो ही के प्रयोग की यहाँ पर कोई भी यूज़ नहीं है फ्रेंड्स, कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो हमारे सी पार्ट में हो जाता है error. Question number forty two.
Question number forty three, you are you are the same problems as mine. तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री में हमारे ए पार्ट में हो जाती है एरर। यहाँ पर हमें फ्रेंड्स your के बदले हमें क्या यूज़ करना पड़ेगा, योर्स का यहाँ पर यूज़ करना होगा फ्रेंड्स, ठीक है, योर्स का यूज़ करना होगा, your problems, ठीक है, your problems.
जिसका मतलब होगा फ्रेंड्स योर्स प्रॉब्लम्स, ठीक है। तो your problems का मतलब योर्स भी हम लोग उसकी जगह यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो नेक्स्ट देख लेते हैं question number 44। You have never spoken a word against your master, that is a proof of your loyalty. तो क्वेश्चन नंबर 44 में हमारे डी पार्ट में हो जाती है एरर। यहाँ पर हमें दैट के बदले फ्रेंड्स विच का यहाँ पर यूज़ करना होगा फ्रेंड्स, ठीक है, विच का यहाँ पर यूज़ करना होगा, ठीक है। तो विच क्या है, किसी सेंटेंस को रेफर कर सकता है फ्रेंड्स, लेकिन हु और दैट किसी सेंटेंस को रेफर नहीं कर सकते। सो यहाँ पर हमारा विच आएगा फ्रेंड्स, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 44 में हमारी डी पार्ट में हो जाती है error. Question number 45, he lend me some money on the condition that I should return the same before November, no error. तो क्वेश्चन नंबर 45 में हमारे सी पार्ट में हो जाती है एरर। यहाँ पर हमें फ्रेंड्स हमें the same के बदले यहाँ पर क्या यूज़ करना पड़ेगा, इट का यहाँ पर यूज़ करना होगा फ्रेंड्स। The same का प्रयोग हमेशा एडजेक्टिव के रूप में होता है, जिसके बाद हमेशा एक नाउन का यूज़ करना होता है फ्रेंड्स, ठीक है। The same boy, the same book. So यहाँ पर हम लोगों को इट का यूज़ यहाँ पर फ्रेंड्स pronoun it का यूज़ यहाँ पर करेक्ट होगा। तो क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं हम 46। There were 8 industry, industrious workers and 5 lazy in this factory. तो क्वेश्चन नंबर 46 में हमारे सी पार्ट में हो जाती है error friends. Question number 46 में हमारे सी पार्ट में हो जाती है एरर। यहाँ पर हमें फ्रेंड्स वन के बदले यहाँ पर हमें वंस का, ठीक है, वंस का यहाँ पर यूज़ करना होगा फ्रेंड्स, ठीक है। वन क्या है, सिंगुलर के, वन सिंगुलर के, सिंगुलर नाउन के बदले में होता है, ठीक है, और वंस प्लूरल के रूप में होता है फ्रेंड्स, ठीक है। तो 8 इंडस्ट्रियस वर्कर्स का यहाँ पर जिक्र हुआ है, 5 लेजी वर्कर्स का। सो हम लोगों को वंस का यहाँ पर यूज़ करना होगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट देख लेते हैं question number 47। Under no circumstances have I harmed him and he knows. तो क्वेश्चन नंबर 47 में हमारे डी पार्ट में हो जाती है एरर फ्रेंड्स। यहाँ पर हमें नोज के बाद इट का, ठीक है, नोज के बाद हमें यहाँ पर इट का यूज़ करना होगा फ्रेंड्स, ठीक है, इट का यहाँ पर यूज़ करना होगा। यहाँ इट अपने से पहले, अ, यूज़ होने वाला क्लोज, ठीक है, under no circumstances have I harmed him के बदले में नोज क्रिया के ऑब्जेक्ट का काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमें फ्रेंड्स it का यूज़ करना होगा। इसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं question number 48। The beggar who Whom we had suspected to be guilty turned out to be innocent. तो क्वेश्चन नंबर 48 में हमारे नो एरर हो जाती है, तो हमारा ये करेक्ट सेंटेंस हो जाता है। Question number 49, in order some books on English grammar but none had has arrived yet. तो क्वेश्चन नंबर 49 में हमारे ई पार्ट हो जाता है फ्रेंड्स, इसमें भी हमारे नो एरर है फ्रेंड्स, ठीक है, नो एरर है, तो ये हमारा वाक्य बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट देख लेते हैं, I do not appreciate those who laugh at other without any apparent reason. तो क्वेश्चन नंबर 50 में भी हमारा फ्रेंड्स कोई भी एरर नहीं है, ये भी हमारा क्या हो जाता है, नो एरर। तो इसी के साथ हमारा ये pronoun का प्रैक्टिस सेशन समाप्त होता है। उम्मीद करती हूँ आपको ये मेरी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। इसके आगे हम लोग एडजेक्टिव की errors पे डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए friends, it will be very beneficial for all of you. Thank you everyone, have a nice day.